क्या आप जानते हैं कि सेम भैक्षिन के दो डोज क्यों लगाने पड़ते हैं कोभीट 19 मतलब कोरोना भाइरस डिज़ ऑफ 2019 जो की पूरे दुनिया में फैल रखा है पूरे विश्व में 46 लख से जिदा लोग मर चुके है अभी तक ऐसे प्रस्तिति में सबसे रहात वाले बा और अईसा भी नहीं है कि पहली बार अगर भेरोशी लिए है तो दूसरी बार आप कोभी शिद लेलू तो चल जाएगा नहीं ऐसा नहीं हो सकता आप जिस भैक्षिन फर्ष्ट में लिए है वही भैक्षिन आपको सेकेंड दोज में भी दिया जाएगा पर सवाल है कि एक ब स्प्रूelles के लिए या फिर उसे श्प्प्रूस एक विमारी के लिए अब आप कहेंगे कि मार्म के लिए को मारके के लिए हमारे बडिंदर पहले से तयार रहा है सेंटिस्ट और डॉक्टर जब रिसर्च कर रहा है तो यह पाया गया है कि जो लोग बैक्सिन का फर्स ले चुके हैं उसमें एंटीबडी बढ़ने का प्रोसेस बहुती स्लो चल रहा है यानि कि धीमिर अफ्तार में चल रहा है और उसी बैक्सिन का सेकेंड रोज लिया हुआ आदमी में रिसर्च हुआ तो यह पता चला कि उस आदमी में इंटीबडी बने का प्रोसेस बहुती फास्ट चल रहा है यानि कि बहुती तेज चल रहा है याने कि सेकेंड लेने के बाद हमारा एंटीबडी फूल फोर्स में काम करने लगता है फूल पावर में आधाता है कोई भी वाईरस इंटर करें तो हम लोग उसको मारने के लिए पहले से रेडी रहे तो इसलिए गाइज भाइज भाइज फिर्ट बहुत जरूरी है और बैक्सिन का सकेंड भी बहुत जरूरी है बैक्सिन के पहला दोज लेने के बाद कुछी विक्स के गैप में आपको अपनाना जरूरी है जैसे की हाथ को सेनिटाज करें मास्क लगाए और समाजिक दूरी दो मीटर का मेंटेन करकर है इसी के साथ मैं आपको भी बता दो कि अगर आपके फैमली में कोर्णा भाइडर से लेटेड कोई भी सिम्टम दिखे तो आप उस फैमली में मेंबर को होम क कर दीजिए और उससे आप लोग भी डिस्टांस मेंटेन करकर रही है और इसी के साथ आप लोग यह भी ध्यान रखेगा उस बेक्ति को सांसले में तकलिफ ज्यादा तो नहीं हो रही है या फिर कुछ और समस्य बर तो नहीं गया या फिर फीबर बहुत तेज तो नहीं है कि लेवर यह है और ऊसी से उस बेक्ति को चेक किजिए कि उसका अक्सिजिन लेवल कितना है अगर अउस्जिजिन लेवल 90 से कम हो गया है तो आपको तुरंत नज्दिक asperia में जाना चाहिए और doctor से मिन जाता चाहिए उस बेक्ति को उमिद है ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हल्पुल रहा होगा याइज ये वीडियो आपको कशी लगे चार सक्साल में मत भूलेगा और ऐसे ही हमजी मिल जपने के लिए यूट्व के आमारे कालने सबस्क्राब कर लेज़ें लिलते हैं अगले वीडियो में